नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। आज है 7 मार्च का दिन और 7 मार्च के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा कह रहा है, आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में नकदी संकट से जूझ रहे प्राइवेट सेक्टर के किस बैंक पर रोक लगाते हुए उसके निदेशक मंडल को भंग कर दिया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में आरबीआई के द्वारा नकदी संकट से जूझ रहे जो प्राइवेट सेक्टर का बैंक है यस बैंक, इस पे रोक लगाते हुए इसका जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है यानी कि इसका जो निदेशक मंडल है उसको भंग कर दिया गया है। तो ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, यस बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को आरबीआई ने भंग कर दिया है। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके साथ ही यस बैंक के जितने भी जमाकर्ता हैं, यस बैंक के जमाकर्ताओं के लिए पचास हजार रुपए की निकासी की सीमा भी तय कर दी गई है कुछ मतलब आरबीआई के द्वारा। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यस बैंक के जमाकर्ताओं के लिए पचास हजार रुपए की निकासी की सीमा भी तय कर दी गई है। इसके साथ जो आरबीआई है उसने बैंक के जमाकर्ताओं पर निकासी की सीमा के सहित जो यस बैंक है इसके कारोबार पर भी कई तरह की पाबंदियां लगा दी है। तो आप इसे याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर है यस बैंक। तथा यस बैंक जो है हाल ही में नकदी संकट से जूझ रहा था, इसी कारण से जो है आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को भंग कर दिया है तथा इसके जो जमाकर्ता हैं उनके लिए पचास हजार रुपये की जो निकासी सीमा है उसको तय कर दिया है आरबीआई ने कुछ दिनों के लिए। तो आप इसे याद रखिएगा, यस बैंक पर यह पाबंदी लगाई गई है। अब आरबीआई ने यह पाबंदी लगाई है तो आरबीआई है हमारे देश का सेंट्रल बैंक यानी हमारे देश का जो है केंद्रीय बैंक है आरबीआई, जिसके प्रेजेंट टाइम में गवर्नर है शक्तिकांत दास। कौन है? तो शक्तिकांत, शक्तिकांत दास जो है ये प्रेजेंट टाइम में आरबीआई के गवर्नर हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है केंद्रीय जल शक्ति मंत्री, इनका क्या नाम है हमारे? गजेंद्र सिंह शेखावत। ये नाम आप कभी मत भूलिएगा, गजेंद्र सिंह शेखावत जो हैं ये प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हैं। तो इन्हीं से जुड़ा प्रश्न है, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने हाल ही में स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के कौन से चरण की शुरुआत की है? तो हाल ही में हमारे जो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने ग्राम मतलब स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के दूसरे चरण की शुरुआत कर दी है। तो ऑप्शन जो इसका बी है हमारा बिल्कुल सही है, स्वच्छ भारत मिशन के स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के दूसरे चरण की शुरुआत कर दी गई है हाल ही में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है हाल ही में किस बैडमिंटन खिलाड़ी को चौथी बार टाइम्स ऑफ इंडिया स्पोर्ट्स पुरस्कारों में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो पीवी सिंधु इसका राइट आंसर हो जाएगा। पीवी सिंधु को चौथी बार टाइम्स ऑफ इंडिया स्पोर्ट्स पुरस्कारों में जो है वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन सी। आपको याद होगा पीवी सिंधु ने रियो ओलंपिक्स में कहा, तो पीवी सिंधु ने रियो रियो ओलंपिक्स में रजत पदक जीता। कौन सा पदक? तो पीवी सिंधु ने रियो ओलंपिक्स में रजत पदक जीता था। इसके साथ ही जो पिछले साल स्विट्जरलैंड के बेसेल शहर में विश्व चैंपियनशिप हुई थी उसमें इन्होंने स्वर्ण पदक भी जीता हुआ था। तो इसे भी आप याद रखिएगा, पिछले साल जो विश्व बैडमिंटन की विश्व चैंपियनशिप हुई थी स्विट्जरलैंड के बेसेल शहर में, उसमें पीवी सिंधु ने स्वर्ण पदक पदक जीता था और जो रियो ओलंपिक्स खेल हुए थे उसमें इन्होंने रजत पदक जीता हुआ था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा पीवी सिंधु को ही चौथी बार टाइम्स ऑफ इंडिया स्पोर्ट्स पुरस्कार में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है। तो आप इसे याद रखिएगा, पीवी सिंधु इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, नासा द्वारा जुलाई 2020 में निर्धारित मंगल मिशन के लिए बनाए गए रोवर का क्या नाम है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो नासा द्वारा जुलाई 2020 में जो उसका निर्धारित मंगल मिशन है उसके लिए जो रोवर बनाया गया इसका नाम रखा गया है परसेवरेंस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी परसेवरेंस इसका नाम रखा गया है रोवर का, जो मंगल मिशन पे भेजा जाएगा नासा के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा, नासा यह एक अमेरिकी स्पेस एजेंसी है। यह जुलाई 2020 में मंगल पे अपना एक मिशन भेजेगी तथा इस मंगल पे जो मिशन भेजा रहा है, भेजा जा रहा है उसके लिए इसने अपने रोवर का नाम रखा है परसवरेंस। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन जो इसका डी है हमारा बिल्कुल सही है। यह जो नासा है यह एक अमेरिकी यानी कि यूएसए की स्पेस एजेंसी है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, यह भी कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। इसके साथ ही नासा का अगर हम स्थापना की बात करें तो नासा की जो स्थापना है 29 जुलाई कब, तो 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को नासा की स्थापना की गई थी तथा इसका हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम में है वॉशिंगटन डीसी में। कहा? तो वॉशिंगटन डीसी में प्रेजेंट टाइम में नासा का हेडक्वार्टर है तथा नासा के प्रमुख भी कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रमुख यानी कि संस्थापक यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। तो नासा के संस्थापक कौन है? तो डेविड आइजनहावर। कौन है? ये नाम आप नोट डाउन कर लीजिएगा, डेविड आइजनहावर जो हैं ये नासा के संस्थापक हैं। तो आप इसे याद देखिएगा, नासा का फुल नेम भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो National Aeronautics and Space Administration, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में नासा कहते हैं, यह अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा क्या रहा है, हाल ही में किस राज्य में नमस्ते ओरछा महोत्सव की शुरुआत की गई है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो नमस्ते ओरछा महोत्सव की शुरुआत हाल ही में कहाँ की गई है? तो मध्य प्रदेश के निवारी जिले में। आप याद रखिएगा, मध्य प्रदेश का जो निवारी जिला है यहीं पे हाल ही में नमस्ते ओरछा महोत्सव की शुरुआत की गई है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश के निवारी जिले में जो है ओरछा महोत्सव, नमस्ते ओरछा महोत्सव की शुरुआत की गई। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। अब जो है मध्य प्रदेश में इस महोत्सव की शुरुआत की गई है, तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री आपके हैं कमलनाथ। कौन है? कमलनाथ जो हैं ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। और मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं लालजी टंडन। कौन है? तो लालजी टंडन जो हैं ये मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में किस देश ने बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप की मेजबानी करने की घोषणा की है? तो इससे पहले जो बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप थी वह होने वाली थी चीन के वुहान शहर में। तो जैसा कि आप सभी को पता है, चीन में प्रेजेंट टाइम में कोरोना वायरस का जो कहर है काफ़ी ज़्यादा है, तो इसी को देखते हुए अब जो बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप है वह चीन के बजाय फिलीपींस में आयोजित की जाएगी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन सी। अब जो है बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप की जो मेज़बानी है फिलीपींस शहर करेगा। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। इससे पहले यह जो चैंपियनशिप थी यह चीन के वुहान शहर में आयोजित की जाने वाली थी, तो आप इसे याद रखिएगा। परंतु कोरोना वायरस के चलते इसका जो आयोजन है रद्द कर दिया गया। अब इस चैंपियनशिप की जो नई मेजबानी है वह फिलीपींस ने ले ली है। और फिलीपींस की राजधानी प्रेजेंट टाइम में क्या है? तो फिलीपींस की राजधानी है प्रेजेंट टाइम में मनीला। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में जनेज जानसा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में जनेज जानसा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो स्लोवेनिया के, यानी ऑप्शन जो इसका बी है हमारा बिल्कुल सही है। हाल ही में स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं जनेज जानसा, यानी ऑप्शन जो इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है बी। तो आप इसे याद रखिएगा, स्लोवेनिया। अब स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो स्लोवेनिया के राजधानी की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे स्लोवेनिया की राजधानी क्या है प्रेजेंट टाइम में? तो जुब्लजाना। क्या है? जुब्ल जुबलजाना जो है ये प्रेजेंट टाइम में स्लोवेनिया की राजधानी है। स्लोवेनिया की ऑफिशियल करेंसी है यूरो। क्या है? तो यूरो जो है ऑफिशियल करेंसी है स्लोवेनिया की। और स्लोवेनिया के राष्ट्रपति प्रेजेंट टाइम में है बोरुत पहोर। कौन है? तो बोरुत, बोरुत पहोर जो है ये प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति हैं स्लोवेनिया के। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव 2020 कहाँ आयोजित किया जाएगा? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो इस साल का जो चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव है इसका आयोजन किया जाएगा केरल के कोच्चि शहर में, यानी जो ऑप्शन इसका ए है बिल्कुल सही है, केरल के कोच्चि शहर में जो है चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव 2020 का आयोजन किया जाएगा। तो ऑप्शन ए है इसका बिल्कुल सही, केरल के कोच्चि शहर में। तथा इस आयुर्वेद महोत्सव का जो आयोजन है यह 16 से लेके 20 मई के मध्य किया जाएगा। तथा इस महोत्सव का विषय क्या रखा गया है, थीम क्या रखा गया है? आयुर्वेद चिकित्सा पर्यटन, भारत की साख बनाना। आप नोट डाउन कर लीजिएगा, इस आयुर्वेद महोत्सव की इस बार की थीम क्या होगी? तो आयुर्वेद चिकित्सा पर्यटन, भारत की साख बनाना इस आयुर्वेद महोत्सव की इस वर्ष की थीम है। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इसका जो आयोजन है यह किया जाएगा केरल के कोच्चि शहर में। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा प्रेजेंट टाइम में हमारे आयुष राज्य मंत्री कौन है? तो हमारे आयुष मंत्री प्रेजेंट टाइम में कौन है? तो आयुष मंत्री हैं श्रीपद यसो नायक। कौन है? तो श्रीपद यसो नायक जो हैं ये प्रेजेंट टाइम में हमारे क्या है? तो प्रेजेंट टाइम में आयुष मंत्री हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में क्रॉनिकल्स ऑफ चैंपियंस पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो हाल ही में क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस नामक पुस्तक का जो विमोचन है यह स्मृति ईरानी के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है, स्मृति ईरानी के द्वारा हाल ही में नई दिल्ली में क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस नामक पुस्तक का विमोचन किया गया। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो पुस्तक है प्रधानमंत्री की जो फ्लैगशिप योजना है बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, आप याद रखिएगा प्रधानमंत्री की जो फ्लैगशिप योजना है बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, इसके तहत राज्य और जिला स्तर पर चलाई गई मतलब 25 अभिनव जो पहल हैं उनका संकलन इस पुस्तक में किया गया। तो आप इसे याद रखिएगा। यह जो पुस्तक है क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस, यह पुस्तक प्रधानमंत्री की फ्लैगशिप योजना जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत जितने भी राज्य और जिले के अंतर्गत 25 अभिनव जो इन पहल चलाई गई थी उनका संकलन इस पुस्तक में किया गया है। तथा इस पुस्तक का जो विमोचन है वह स्मृति जुबिन ईरानी के द्वारा किया गया। तथा स्मृति ईरानी के पास कौन सा मंत्रालय प्रेजेंट टाइम में है?
तो <laughs> ये केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री प्रेजेंट टाइम में है, तो आप इसे याद रखिएगा। <coughs> सॉरी, स्मृति ईरानी, ईरानी जो है ये प्रेजेंट टाइम में हमारी केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री हैं, तो आप इसे याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। इसके साथ ही अगर हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत की बात करें तो यह जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान था, इसकी शुरुआत पीएम मोदी किसके द्वारा, तो इसकी जो शुरुआत है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा 22 जनवरी सन 2015 को हरियाणा के पानीपत शहर से की गई थी। आप इसे याद देखिएगा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की जो शुरुआत है यह पीएम मोदी के द्वारा 22 जनवरी उन 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत से की गई थी, तो आप इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में लोकसभा में कांग्रेस के कितने सांसदों को निलंबित किया गया है? सुपर इंपॉर्टेंट ये भी प्रश्न है आपका। तो हाल ही में जो हमारे लोकसभा स्पीकर हैं श्री ओम बिरला जी, आप याद देखिएगा, हमारे जो लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला जी, इन इनके द्वारा कांग्रेस के टोटल सात सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। क्यों निलंबित किया गया है? तो नियमों की अवहेलना करने के कारण। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है। कांग्रेस के सांसदों के द्वारा जो है नियमों की अवहेलना करने के कारण इनको निलंबित कर दिया गया है पूरे बजट सत्र से। मतलब जो बजट बजट सत्र हमारा चल रहा है, बजट सत्र का जो हमारा शेष समय बचा हुआ है, उस शेष समय के लिए इन सात सांसदों को निलंबित कर दिया गया है लोकसभा से। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। तथा लोकसभा स्पीकर हमारे प्रेजेंट टाइम में कौन है? तो ओम बिरला। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में किस राज्य के औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा किया गया है? तो महाराष्ट्र का यह हवाई अड्डा था औरंगाबाद हवाई अड्डा, जिसका नाम बदल के छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा किया गया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, महाराष्ट्र का यह हवाई अड्डा था जिसका नाम था औरंगाबाद हवाई अड्डा, जिसका अब नया नाम कर दिया गया है छत्रपति संभाजी महाराज महाराज हवाई अड्डा। तो ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किस बैंक में निकासी सीमा पचास हजार रुपये प्रति खाता सीमित कर दिया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है यस बैंक। तो आप इसे याद देखिएगा, नकदी संकट से जूझ रहा जो यस बैंक है उसके ऊपर कई तरह की पाबंदियां हाल ही में आरबीआई ने लगा दी है। इन पाबंदियों में से एक, एक यह है कि इसके जितने भी खाता धारक हैं वे अब पचास हजार रुपये से ज़्यादा नकदी नहीं निकाल सकते हैं यस बैंक से। तो ऑप्शन इसका ए बिल्कुल सही है। इसके साथ ही आरबीआई ने यस बैंक का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है इसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है यानी कि जो निदेशक मंडल है उसको भी आरबीआई ने भंग कर दिया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने टोटल 12 सबसे महत्वपूर्ण और सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को कवर कर लिया है, जो कि आज यानी कि 7 मार्च के दिन के हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.